दोस्तों, आए दिन हम आप सभी को नई नई चैनल से जुड़ी जानकारी देते हैं कि आज Tata play पर या Airtel digital TV पर या dd free dish या डिश टीवी या जिंक सुपर एफटीए पर ये नया चैनल्स ऐड हुआ है। लेकिन आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Airtel digital TV के सब्सक्राइबरों को लेके, क्योंकि Airtel digital TV के प्लेटफॉर्म से दो टीवी चैनल्स होने जा रहे हैं रिमूव। जी हाँ, Airtel digital TV यूजर्स के लिए आज की इस वीडियो में बहुत ही सैड न्यूज़ निकल के आ रही है, क्योंकि Airtel digital TV के प्लेटफॉर्म से दो टीवी Channels होने वाले हैं रिमूव। क्या है इन दोनों टीवी Channels का नाम और आपको कौन से चैनल नंबर पर ये दोनों टीवी Channels देखने के लिए मिलते हैं और कौन सी कैटेगरी के ये Channels रहने वाले हैं, देंगे पूरी जानकारी आज इस वीडियो में विस्तार से। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें ताकि हमारी ऐसी ही वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिले सबसे पहले। और फ्रेंड्स, हमारे सेकंड यूट्यूब चैनल wah free dish 2 को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों, हमारी इस वीडियो को अगर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो आईडी को फॉलो ज़रूर कर लें ताकि आने वाली ऐसी ही वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिले सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज की वीडियो के टॉपिक की ओर और बात करेंगे Airtel digital TV से रिमूव होने वाले दो टीवी Channels के बारे में, जिसमें हम सबसे पहले चैनल की बात करें जिसका नाम रहने वाला है टीवी हंड्रेड न्यूज़। जी हाँ, टीवी हंड्रेड न्यूज़ के नाम से Airtel digital TV पर एक न्यूज़ कैटेगरी का Channels आप सभी को देखने के लिए मिलता है, लेकिन ये Channels अब Airtel digital TV पर आप सभी को देखने के लिए नहीं मिलेगा। और वहीं बात करें इस चैनल के चैनल नंबर की, तो फ्रेंड्स इसका चैनल नंबर रहने वाला है तीन सौ सत्तावन यानी थ्री फाइव सेवन इसका channel number Airtel digital TV पर रहने वाला है। लेकिन इस चैनल से जुड़ी जानकारी हम आपको कल की वीडियो में भी दे चुके हैं और फाइनली आज की इस वीडियो में भी हम आप सभी को देने जा रहे हैं कि टीवी हंड्रेड न्यूज़ Channels आपको 27 March 2024 से Airtel digital TV पर देखने के लिए नहीं मिलेगा। और वहीं बात करें दूसरे चैनल की जो कि Airtel digital TV से रिमूव होने जा रहा है, जिसका नाम है आर प्लस। जी हाँ, आर प्लस चैनल भी अब आपको Airtel digital TV के प्लेटफॉर्म पर देखने के लिए नहीं मिलेगा। और वहीं बात करें इस चैनल के चैनल नंबर की, तो फ्रेंड्स आपको सात सौ बत्तीस नंबर पर ये Channels देखने के लिए मिलता है, यानी सेवन थ्री टू इसका चैनल नंबर रहने वाला है, जो कि Airtel digital TV पर आपको आर प्लस चैनल देखने के लिए मिलता है। और ये Channels अब आपको Airtel digital TV पर 20 March 2024 से देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी दो टीवी चैनल से जुड़ी जानकारी जो कि Airtel digital TV से 20 मार्च और 27 मार्च को रिमूव कर दिए जाएंगे। आप सबको ये जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और आज की वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।